हे दोस्तों welcome to our channel Stock Market India. आप अगर चैनल में नया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना फॉर द जेन्युइन इन्फॉर्मेशन और आपका कोई क्वेरीज है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना।
तो दोस्तों आज है नाइन्थ ऑफ फरवरी 2021 और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे YES BANK की शेयर के ऊपर, क्योंकि YES BANK की तरफ से एक बहुत बड़ा न्यूज़ सामने आ चुका है YES BANK की टारगेट को लेके। और आज की डेट पे इसके चलते YES BANK की शेयर प्राइस में काफ़ी भारी भरकम यानी दो से ढाई परसेंट की गिरावट देखने को मिला। उसके पीछे का क्या रीज़न है वो भी हम जान लेंगे। और दोस्तों मैं आपको यहाँ पे बता के रखना चाहता हूँ कि आपके पास अगर YES BANK का शेयर है तो आप गलती से भी सेल मत करना। तो दोस्तों चलिए इस वीडियो में हम ये न्यूज़ पूरा बारीकी से चर्चा करते हैं, उसके साथ साथ YES BANK में आपका आगे का क्या रणनीति होगा उसके ऊपर भी पूरा डिस्कशन करेंगे। तो दोस्तों प्लीज़ वीडियो को बिना स्किप किए पूरा अंत तक देखना ताकि आपको अच्छे से समझ आए।
तो दोस्तों अगर आपके पास TRADING करने के लिए DEMAT ACCOUNT नहीं है तो UPSTOX जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में DEMAT ACCOUNT ओपन कर सकते हैं, जहां पे आपका Brokerage फीस ना के बराबर लगता है। लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपको सिंपली ये चार चीज़ों को तैयार रखना है, आपका आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड, एक कैंसिल चेक एंड आपका सिग्नेचर, और आधे घंटे के अंदर आपका DEMAT ACCOUNT बन जाएगा।
तो दोस्तों सबसे पहले मैं आ चुका हूँ न्यूज़ के ऊपर जी बिजनेस की वेबसाइट पे। तो दोस्तों ये न्यूज़ का अपडेट है नाइन्थ फरवरी 2021, आज की डेट पे दोपहर एक बज के दस मिनट का ये Latest news है। न्यूज़ का हेडलाइन आप देख सकते हो, Yes Bank share price today, Investec reduce target share price rupees nineteen. Investec जो कि इंडिया का एक काफ़ी दिग्गज फाइनेंशियल कंपनी यानी Brokerage कंपनी है, उन्होंने YES BANK के अंदर पहले जो टारगेट दिया था उससे थोड़ा सा कम कर दिया। कम करके जो नया टारगेट दिया है उन्नीस रुपये का टारगेट, यानी टारगेट रिड्यूस किया। चलिए हम नीचे चल के और भी डिटेल्स में जानकारी हासिल करते हैं। यहाँ पे कुछ रीज़न भी लिखा हुआ है, आप देख सकते हो। Given the uncertain economic condition, Investec build, Investec मतलब ये कंपनी का नाम, Investec build elevated slippage and credit cost even financial year twenty two to absorb the stress. यानी जैसे कि आपको पता है अभी ये कोरोना वायरस की सिचुएशन में फाइनेंशियल कोई भी कंपनी, चाहे बैंक हो चाहे एन बी एफ सी हो, बहुत ही दिक्कत सामना उठाना पड़ा। तो उसको चलते यहाँ पे इसका असर YES BANK की जो परफॉर्मेंस है उसके अंदर भी देखने को मिला, एसेट क्वालिटी। बट एक चीज़ ये है कि इन yes, YES BANK का जो एन पी ए है यानी नॉन परफॉर्मिंग एसेट, जो कि बहुत ज़्यादा बढ़ गया था, वो धीरे धीरे रिड्यूस हो रहा है, कम हो रहा है। बट ये कंपनी जो कि है इन्वेस्टेक, उन्होंने पहले यहाँ पे आप देख सकते हो बीस रुपये का टारगेट दिया था, वहाँ से टारगेट को कट करके उन्नीस रुपये कर दिया है। यहाँ पे आप देख सकते हो क्लियर कट लिखा हुआ है कि Investec reduce the target price rupees nineteen from rupees twenty. पहले बीस रुपये का टारगेट दिया था और ये टारगेट अभी जो नया टारगेट दिया है उन्नीस रुपये का target. And retain hold rating on Yes Bank. मैं बार बार आपको बोलता हूँ कि आप अगर YES BANK में निवेश करते हो तो आपको हमेशा लॉन्ग टर्म का सोचना चाहिए, क्योंकि YES BANK अभी अभी वेंटिलेशन से निकला है, यानी नया मैनेजमेंट आया है, नया मैनेज नया टीम के अंडर कंट्रोल आया है।
तो थोड़ा टाइम देना पड़ेगा। आप मिनिमम लॉन्ग टर्म मतलब ये नहीं कि छः महीना आठ महीना, लॉन्ग टर्म मतलब मिनिमम तीन साल, तीन से चार साल आप वेट कीजिए, होल्ड कीजिए, तभी आप जाके बढ़िया मुनाफा कमा पाओगे। और यहाँ पे आप देख सकते हो बड़े बड़े दिग्गज जो कंपनी है, Brokerage कंपनी, उन्होंने भी यहाँ पे YES BANK के अंदर होल्डिंग का ही टारगेट दिया है। तो दोस्तों चलिए आज की डेट पे कैसा इसका कारोबार रहा और उसके साथ साथ कुछ टेक्निकल एनालाइज भी करेंगे। तो आज की डेट में अगर बात किया जाए, R S I index yes bank का चल रहा है 48.11 पे, यानी जो कि कल तक, कल फिफ्टी के ऊपर चला गया था, वो आज 50 के नीचे आ चुका है, यानी नॉर्मल पोजीशन पे है, जो कि कल स्ट्रॉन्ग पोजीशन पे चला गया था। आज की डेट पे अगर बात किया जाए, यहाँ पे आप देख सकते हो फिर से सत्तर रुपये का जो लेवल मंडे के दिन ऊपर क्लोजिंग दिया था, वो आज फिर से ब्रेक करके नीचे आ गया एंड सत्तर रुपये के नीचे क्लोजिंग दिया। आपको अच्छे से याद होगा, भली बात ही आपको याद होगा कि कल के वीडियो में मैं आपको क्लियर कट कहा था कि YES BANK के अंदर आप पहले वेट एंड वॉच कीजिए, देखिए कि सत्तर रुपये के ऊपर सस्टेन कर पा रहा है या नहीं। अगर कर रहा है सत्तर रुपये के ऊपर सस्टेन, तभी जब आके आप यहाँ पे फ्रेश पोजीशन बनाना, अदरवाइज आप यहाँ पे होल्ड कीजिए, यानी वेट एंड वॉच कीजिए। और आपके पास अगर YES BANK का शेयर है तो आप यहाँ पे होल्ड कीजिए दोस्तों, आप गलती से भी एक भी शेयर मत बेचना, वरना बाद में, यानी ये आज नहीं तो तीन महीने छः महीने बाद ये शेयर दोस्तों जंप करेगा ही करेगा। और ये शेयर जब जंप करेगा ये बीस रुपये का लेवल क्रॉस कर जाएगा आसानी से, तब जाके आप पछताओगे, तब जाके आप सोचोगे कि काश इस टाइम पे मैं, मेरे पास YES BANK का शेयर होता, उस टाइम पे मैं गलती से ना बेचता। तो इसलिए मैं बार बार बोल रहा हूँ दोस्तों, आपके पास शेयर है YES BANK का, चाहे किसी भी लेवल पे, ठीक है, चाहे किसी भी लेवल पे, चाहे तीस रुपये की, चाहे पचास रुपये की, चाहे साठ रुपये की, चाहे सत्तर रुपये की, ठीक है, हायर प्राइस है तो आप पोजीशन बना के थोड़ा थोड़ा करके खरीद के जब शेयर ऐसे कंसोलिडेशन फेज में चलेगा या करेक्शन होगा उस टाइम पे आप थोड़ा थोड़ा करके आप एवरेज कर सकते हो। अदरवाइज आपके पास अगर लोअर लेवल पे है, यानी तीस रुपये के आसपास, चालीस रुपये या पंद्रह बारह किसी भी रुपये की लेवल पे हो, चाहे तो वहाँ पे आप होल्ड कर रहे हैं। होल्ड करना ही आपके लिए बेटर ऑप्शन है, क्योंकि एक साल दो साल बाद जब जब YES BANK का शेयर प्राइस इसी लेवल से कहीं गुना ऊपर चला जाएगा, यानी चालीस या पचास के लेवल के आसपास चला जाएगा, तब जाके आप पछताओगे। इसलिए मैं बार बार बोल रहा हूँ दोस्तों, आप गलती से भी एक भी शेयर मत बेचना, चाहे शेयर प्राइस में कितनी गिरावट आए, ठीक है, क्योंकि YES BANK का जो नया मैनेजमेंट है वो बहुत ही स्मार्टली वर्क कर रहा है, बहुत ही मतलब इसका कोर टीम अभी बहुत स्ट्रांग है। और जिस कंपनी या बैंक का कोर टीम स्ट्रांग होगा दोस्तों, मैनेजमेंट स्ट्रांग होगा, वो आज नहीं तो कल, ठीक है, जंप आएगा ही शेयर प्राइस में, क्योंकि YES BANK परफॉर्मेंस बढ़िया कर रहा है। तो अगर मैं बात करूँ YES BANK के अभी अगला टारगेट का, वही अगला टारगेट जो इमीडिएट टारगेट मैं बार बार बोल रहा हूँ कि सत्रह रुपये के ऊपर स्टेबल होना है, ठीक है, ये नहीं कि बस टच करके एक दिन क्लोज देके, सत्रह रुपये के ऊपर स्टेबल होना है। जैसे कि हमने इसके पहले देखा था कि लगभग एक से डेढ़ महीना सत्रह रुपये के ऊपर ऐसे स्टेबल लग रहा था। यहाँ पे आप देख सकते हो सत्तर रुपये का लेवल कितना स्ट्रॉन्ग सपोर्ट था, बट अनफॉर्चुनेटली ये सपोर्ट ब्रेक करके नीचे आ गया। तो अभी YES BANK के लिए जो अगला टारगेट होगा एंड इमीडिएट टारगेट होगा वो होगा सत्रह रुपये के ऊपर स्टेबल होना। अगर मैं लॉन्ग टर्म का बात किया जाए तो यहाँ पे आप देख सकते हो, अगर नीचे आए फिर से अगर मैं इमीडिएट सपोर्ट लेवल की बात करूँ तो वही पंद्रह रुपये का लेवल यहाँ पे स्ट्रॉन्ग सपोर्ट के रूप में काम करेगा।
और ऊपर की तरफ जो इमीडिएट टारगेट एंड रेजिस्टेंस वो सत्तर रुपये का लेवल ही है। तो करेंटली अभी शेयर इसके बीच में ट्रेड कर रहा है, बट शेयर में कभी भी बहुत बड़ा तेज़ी आ सकता है, क्योंकि देखिए YES BANK का शेयर प्राइस यहाँ पे ये मैं एक महीने का चार्ट पैटर्न ओपन किया, पंद्रह रुपये से जब यहाँ पे बाउंस बैक किया पंद्रह रुपये के लेवल पे टच करके, तब शेयर प्राइस देखिए यहाँ पे सत्तर रुपये के ऊपर बार बार जाने की कोशिश किया, फिर एक बार यहाँ पे करेक्शन हुआ शॉर्ट टाइम पीरियड के लिए, एक दो दिन के लिए, फिर एक लंबा छलांग। तो फिर अब देखिए यहाँ पे एक करेक्शन मोमेंट स्टार्ट हो गया, यहाँ से एक लंबा छलांग लगाने की जा सकता है, ठीक है। अगर एक बार सत्तर रुपये का लेवल सस्टेन कर गया तो आगे दोस्तों बीस रुपये आसानी से क्रॉस कर जाएगा। और फिलहाल YES BANK का शेयर प्राइस आप देख सकते हो, इसका जो बोलिंजर बैंड का नंबर निकल के आ रहा है, बोलिंजर बैंड का नंबर के आसपास यानी सत्तर रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। और इसी समय दोस्तों आप घबरा के गलती से भी शेयर मत बेचना, मैं बार बार बोल रहा हूँ, वरना बाद में जाके आपको पछताना पड़ सकता है। और इसका लोअर बैंड का नंबर जो आ रहा है पंद्रह रुपये का लेवल, जहाँ पे स्ट्रॉन्ग सपोर्ट मिल रहा है YES BANK की शेयर को, और ऊपर की तरफ सत्तर रुपये के ऊपर अठारह रुपये या उन्नीस रुपये के आसपास इसका अपर बैंड का नंबर निकल के आ रहा है। और सच बोलूँ तो दोस्तों YES BANK के अंदर लोग दबा के माल भी उठा रहा है और उठाना भी चाहिए, क्योंकि जिसका लॉन्ग टर्म का फोकस है, लॉन्ग टर्म का टारगेट है, उन लोग तो उठाएगा ही। और मैं बार बार बोलता हूँ कि YES BANK में लॉन्ग टर्म के लिए आप उठा सकते हैं शेयर, ठीक है। आज शेयर प्राइस ओपन हुआ था सत्तर रुपये दस पैसे, सत्तर रुपये के ऊपर ही ओपन हुआ था। हाई टच किया यानी open is equal to high था, तो वहाँ पे गिरावट होने का चांस बहुत, बहुत ही ज़्यादा रहता है। लो टच किया सोलह रुपये साठ पैसे, जो एडजस्टेड क्लोजिंग प्राइस है सोलह रुपये पैंसठ पैसे, यानी आज जो लो टच किया उसके आसपास ही यहाँ पे क्लोजिंग दिया है। बट एक चीज़ अच्छा है, पॉजिटिव ये है कि ऑलमोस्ट पाँच लाख के करीब चार लाख इक्यासी हज़ार क्वांटिटी का शेयर यहाँ पे ए मॉडल लगा पड़ा है। कौन सा साइड में? बाइंग साइड में, यानी कल थोड़ा सा अपर लेवल पे ओपन हो सकता है। आज की डेट पे अगर मैं बात करूँ, आज उतना ज़्यादा वॉल्यूम देखने को नहीं मिला जितना मतलब जनरली YES BANK में होता है। Total number of quantity trade हुआ है नौ करोड़ अड़तालीस लाख क्वांटिटी का शेयर, उनमें डिलीवरी हुआ देखने को मिला है तीन लाख इक्यानबे, तीन करोड़ इक्यानबे लाख क्वांटिटी का शेयर। डिलीवरेबल परसेंटेज काफ़ी बेहतर है, four forty one point two nine percent, यानी फोर्टी परसेंट के ऊपर रोज के बेसिस के ऊपर डिलीवरी हो रहा है। तो दोस्तों मैं यही बोलना चाहूँगा कि देखिए बहुत सारा कंपनी ऐसे आएगा जाएगा, रिड्यूस करेगा टारगेट, बढ़ाएगा, बट आपको हमेशा डटे रहना है, ठीक है, एकदम होल्ड करके रहना है, लॉन्ग टर्म का सोचना है, तभी आप जाके पैसा बना पाओगे YES BANK के अंदर। और जो लोग शॉर्ट टर्म का है उनका मैं नहीं पता, क्योंकि शॉर्ट टर्म में मैं कभी भी आपको रिकमेंड नहीं करता, मैं हमेशा आपको लॉन्ग टर्म का ही सोचता हूँ, सोचने को बोलता हूँ और रिकमेंड करता हूँ। तो दोस्तों वीडियो को यहीं पे वाइंड अप करता हूँ। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना जरूर, वीडियो को लाइक करके एनकरेज करना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।